नमस्ते, मैं डॉक्टर विजय लक्ष्मी सिंह हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी pimples या मुहासों के बारे में। मुहासे क्या होते हैं, मुहासे किस कारण से होते हैं, यदि आपको मुहासे हो जाएं तो उस हालत में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और फाइनली मुहासों का मेडिकल treatment. मुहासे इसलिए होते हैं कि आपकी त्वचा में जो ऑयल ग्लैंड्स होते हैं उनका जो रास्ता होता है वो ब्लॉक हो जाता है और उसके अंदर का तेल इन्फेक्ट हो जाता है, तो आपको मुहासे हो जाते हैं। ये ज़्यादा करके चेहरे पे, गले पे, कंधों पे, छाती पे और पीठ पे होते हैं। जिस चीज़ को आप कील या वाइट हेड, ब्लैक हेड्स कहते हैं, वो भी एक तरह से ऑयल ग्लैंड के ब्लॉक होने से ही होते हैं, मगर उसमें इन्फेक्शन नहीं होता है। कम से कम अस्सी प्रतिशत लोगों में एज ग्रुप में ग्यारह से पैंतीस साल में लोगों को मुहासे होते हैं। ये फैमिलियल होते हैं या आपके घराने में आपके मदर फादर को यदि pimples हुए होते हैं तो आपको भी pimples होते हैं। दूसरा होता है हॉर्मोन्स। जब हम टीन इयर्स में आते हैं तो हमारे शरीर में हॉर्मोन्स की मात्रा एकदम बढ़ जाती है, खास करके एंड्रोजन्स या मेल हॉर्मोन्स और ग्रोथ हॉर्मोन्स, इनकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके होने से हमारी त्वचा में ऑयल ग्लैंड्स जो होते हैं वो भी मल्टीप्लाई होने लगते हैं और उस कारण जब वो ब्लॉक हो जाते हैं तो pimples होती हैं। आदमियों में pimples के ज़्यादा चांसेस होते हैं बनिस्बत औरतों में। मर्दों में हमेशा एंड्रोजन लेवल्स, जो मेल हॉर्मोन्स होते हैं, उनका लेवल हमेशा हाई रहता है। लेडीज़ के अंदर जब उनके पीरियड्स आने वाले होते हैं उस टाइम एंड्रोजन हॉर्मोन्स का लेवल ऊपर जाता है और अक्सर देखा होगा कि पीरियड्स के पहले लेडीज़ में अक्सर मुहासे निकलने लगते हैं। कई लोगों को धूप से एलर्जी होती है और वो ज़्यादा धूप में निकलते हैं तो उनका चेहरा लाल हो जाता है और उसके बाद मुहासे निकलने लगते हैं। यदि आपको इस तरह की प्रॉब्लम है तो डायरेक्टली धूप में जाना अवॉइड करना चाहिए और जब भी आप धूप में जाएं उस टाइम सनस्क्रीन का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। कई लोगों को खाने पीने की चीज़ों से भी एलर्जी होती है, जैसे कई लोगों को फ़िश के खाने से या अंडा खाने से या दूध पीने से या टमाटर इत्यादि खाने से एलर्जिक रिएक्शन होने लगता है और उसके बाद एकदम मुहासे निकल पड़ते हैं। यदि आपको इस तरह की प्रॉब्लम है तो आपको जो चीज़ से एलर्जी है उसे आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसको खाना अवॉइड करना चाहिए।
अब स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है जो सबको होती है, मगर वो डायरेक्टली आपको मुहासे नहीं बनाती है। मुहासे इस तरह से बनते हैं कि यदि आप हमेशा स्ट्रेस में रहते हैं तो आपके शरीर में स्टीरॉयड हॉर्मोन्स का लेवल बहुत ऊपर चले जाता है और उससे कील मुहासे बनने लगते हैं। यदि आपको pimples और मुहासे हो रहे हैं तो दिन में दो बार ज़रूर से अपना फेस वॉश करें गुनगुने पानी से और नॉन सोप क्लेंजर से। साबुन का जितना कम से कम इस्तेमाल करें अपने चेहरे पे उतना ही अच्छा है। आपको यदि pimples हैं तो बार बार अपना मुंह नहीं धोना चाहिए, उससे त्वचा इरिटेट हो जाती है और पिंपल बढ़ सकते हैं। उसी तरह से आपको अपने चेहरे पे स्क्रब का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपकी त्वचा ऑलरेडी परेशान है और उसको आप स्क्रब करके अपने pimples को सिर्फ बढ़ावा देंगे। यदि आपको pimples हैं तो अपनी त्वचा को स्क्रब बिल्कुल ना करें, क्योंकि उससे आप अपनी त्वचा को बहुत ज़्यादा इरिटेट करते हैं और आपकी pimples उससे काफ़ी बढ़ सकती हैं। ऑयल बेस्ड मेकअप का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए। वाटर बेस्ड मेकअप अच्छा होता है, वो पोर्स को ब्लॉक नहीं करता है। ऑयल बेस्ड मेकअप से आपके पोर्स ब्लॉक हो सकते हैं और आपकी pimples ज़्यादा बढ़ सकती हैं। यदि धूप में जाने से आपकी त्वचा को प्रॉब्लम आती है तो आप धूप में जाने के पहले ज़रूर से सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें। मेरी सलाह ये है कि सनस्क्रीन जिसका एस पी एफ पंद्रह से बीस हो उसे इस्तेमाल करना चाहिए। ज़्यादा एस पी एफ वाले सनस्क्रीन हैवी होते हैं और वो अगेन आपके पोर्स को ब्लॉक कर सकते हैं और आपकी pimples को बढ़ावा दे सकते हैं। अपने बालों को हमेशा साफ रहें और उसे अपने चेहरे पे ना गिरने दें, क्योंकि बालों के अंदर बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी और गंदगी ट्रैप हो जाती है और जब वो बाल हमारे चेहरे के ऊपर चलते हैं तो उससे चेहरे में इन्फेक्शन हो सकता है। यदि आप अपने कीलों को हाथ लगाते हैं बार बार तो उसमें इन्फेक्शन होके और वो पिंपल बन जाते हैं, और यदि आप अपने pimples को और अपने मुहासों को दबाते हैं तो जब वो ठीक, पहले बात तो उसका इन्फेक्शन चेहरे पे दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र हो सकता है, और दूसरी बात जब भी वो ठीक होंगे वहाँ पे एक स्कार या निशान ज़रूर छोड़ देंगे। इसी तरह से आपकी जो सेलफोन स्क्रीन होती है वो बड़ी गंदी होती है, उस पर दुनिया भर का धूल मिट्टी ऑयल सब कुछ होता है, और यदि उसे आप अपने चेहरे से चिपका के बातचीत करते हैं पूरे टाइम तो उसमें से जो इन्फेक्शन है वो आपके चेहरे पे ट्रांसफ़र हो सकता है और आपके मुहासों को एग्रीवेट कर सकता है।
हम जो खाना खाते हैं उसका असर हमारी त्वचा पे एकदम डायरेक्टली दिखता है। मेरी एडवाइस हमेशा के लिए ये है कि आपको मौसमी फल और सब्जियां खाना चाहिए। अपनी डाइट को सत्तर प्रतिशत वेजिटेरियन रखें और तीस प्रतिशत नॉन वेजिटेरियन रखें। मीट्स में भी मच्छी खाना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है बनिस्बत अदर मीट्स के। मच्छी खाना इसलिए फ़ायदेमंद है क्योंकि मच्छी इजीली डाइजेस्टेबल है और उसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो हमारी त्वचा के लिए बहुत अच्छे हैं। यदि आपको अपनी त्वचा को हेल्दी रखना है और कील मुहासों से फ्री रखना है तो एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। मैं हमेशा ये एडवाइस करती हूँ कि जब आप एक्सरसाइज करें तो बाहर खुली हवा में एक्सरसाइज करें, इसलिए क्योंकि खुली हवा में ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है। ऑक्सीजन हमारी बॉडी के हर सेल के लिए बहुत ज़रूरी है और वो उनका खाना है। यदि हम अच्छी मात्रा में ऑक्सीजन अपने बॉडी के हर एक सेल को सप्लाई करेंगे तो हमारी बॉडी हमेशा हेल्दी रहेगी और हमारी त्वचा भी उसके साथ साथ बहुत हेल्दी और ग्लोइंग रहेगी। एक्सरसाइज करते वक्त आपका पसीना निकलता है, आपके पोर्स खुलते हैं, त्वचा के अंदर जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो बाहर निकलती हैं। एक्सरसाइज करने से हमारे शरीर का तापमान भी बढ़ता है और उससे जो हमारी त्वचा के अंदर ऑयल ग्लैंड्स होते हैं उसका ऑयल पतला हो जाता है और वो ऑयल ग्लैंड्स को ब्लॉक नहीं कर पाता, उससे pimples होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अभी हमने बात की है कि यदि आपको pimples हो रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इसके बावजूद भी यदि आपके pimples रहते हैं तो आप थोड़ा अपना treatment घर पे भी कर सकते हैं, जो कि क्लीनिंग एजेंट से कर सकते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर है बेंजाइल पेरोक्साइड क्रीम या जेल। बेंजाइल पेरोक्साइड क्रीम का इस्तेमाल कैसे किया जाता है ये मैं अभी आपको बताती हूँ। रात को सोने से पहले अपना मुंह गुनगुने पानी से और एक नॉन सोप क्लेंजर से धोइए, हल्के से उसे सुखाइए। उसके बाद एक वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र अच्छी तरह से अपने पूरे मुंह पे लगाइए। फिर एक मटर के दाने जितना ये जेल या क्रीम, जिसका नाम बेंजाइल पेरोक्साइड है, उसको अपनी फिंगर टिप पे लेके और जिस एरिया में आपके मुहासे हैं उस पे धीरे धीरे मसलिए। ज़ोर से रगड़ के कोई भी क्रीम या जेल स्किन के अंदर नहीं लगाना चाहिए। जो एरिया में मुहासे हैं उसी पे लगाइए, पूरी त्वचा पे लगाने की ज़रूरत नहीं है।
सुबह उठ के आप फिर अपने चेहरे को गुनगुने पानी से और एक नॉन सोप क्लेंजर से धो लीजिए और उसके बाद यदि आप घर पे ही रहते हैं तो अच्छी तरह से अपने पूरे फेस के ऊपर एक वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र लगा लें। यदि आपको बाहर धूप में जाना है तो आप सनस्क्रीन का इस्तेमाल कीजिए ज़रूर से, जो कि एस पी एफ फिफ्टीन या ट्वेंटी तक होना चाहिए। आजकल सभी सनस्क्रीन के अंदर मॉइस्चराइज़र भी आता है, तो अलग से मॉइस्चराइज़र लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी सिर्फ क्लीनिंग जेल से काम नहीं बनता है और उसके साथ-साथ आपको एंटीबायोटिक क्रीम या जेल भी अपनी त्वचा पे लगाने पड़ते हैं। एंटीबायोटिक क्रीम्स और जेल्स सिर्फ डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से आपको मिलते हैं, तो यदि आपको एंटीबायोटिक क्रीम्स और जेल्स लेने हैं तो आप डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन लीजिए और उनके सुपरविजन के अंदर एक टाइम आप क्लेंजिंग जेल लगाइए और दूसरे टाइम एंटीबायोटिक जेल अपनी त्वचा पे लगाइए। कहने का मतलब ये है कि यदि रात को आप क्लेंजर जेल इस्तेमाल करते हैं तो दिन के टाइम आप एंटीबायोटिक जेल अपने फेस पे इस्तेमाल कर सकते हैं। एंटीबायोटिक जेल्स में क्लिंडामाइसिन या एरिथ्रोमाइसिन जेल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये जेल्स सिर्फ आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं और उनके सुपरविजन में ही लगाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। यदि आपका प्रॉब्लम सिर्फ जेल्स और क्रीम से सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको एंटीबायोटिक्स खाने की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके लिए आपको ज़रूर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और एंटीबायोटिक्स खाने का treatment शुरू करना चाहिए। pimples के लिए जो हम एंटीबायोटिक्स खाते हैं उसका treatment एक हफ्ते, दो हफ्ते या तीन हफ्ते का नहीं होता है। एक बार एंटीबायोटिक आप pimples के लिए खाना शुरू करते हैं तो उसे कम से कम तीन महीने से चार महीने तक खाना ज़रूरी है ताकि आपका असर पूरा और अच्छा हो सके। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये treatment आपको अपने डॉक्टर के सुपरविजन में और उनकी सलाह के अनुसार करना चाहिए। अब फाइनली मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, एक बहुत पॉपुलर मेडिसिन है आजकल जिसका नाम है आइसोट्रेटिनोइन। इसको बहुत ज़्यादा pimples के treatment के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, पर ये दवाई स्ट्रिक्टली आपके डॉक्टर के सुपरविजन में इस्तेमाल किया जाना चाहिए और ये दवाई सिर्फ बहुत ही सिवियर acne और सिस्टिक acne जिसे हम कहते हैं उसके लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए।
माइल्ड acne हो, थोड़ी बहुत acne हो, मॉडरेट acne हो, उसके लिए आइसोट्रेनेटॉइन का इस्तेमाल मैं बिल्कुल रेकमेंड नहीं करती हूँ, क्योंकि ये दवाई ऐसी है जो कई लोगों में कैंसर तक पैदा कर सकती है। तो यदि आपकी बहुत ज़्यादा सीवियर acne है और किसी तरह भी कंट्रोल में नहीं आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए और उनके सुपरविजन में यदि वो ठीक समझते हैं तो आइसोट्रेनेटॉइन से treatment ज़रूर लें। अपने मुहासों, pimples के बारे में कोई भी सवाल हो या स्किन के कोई भी प्रॉब्लम्स के बारे में कोई सवाल हो तो आप उसे कमेंट सेक्शन में छोड़िए और हम एक एक वीडियो में आपके सारे सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे और आपके प्रॉब्लम्स पे भी बातचीत करेंगे। स्किन के कोई भी प्रॉब्लम्स के बारे में कोई सवाल हो तो आप उसे कमेंट सेक्शन में छोड़िए और हम एक एक वीडियो में आपके सारे सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे और आपके प्रॉब्लम्स पे भी बातचीत करेंगे।